प्रैक्टिस ये because अगर भाई साहब अभी आप POINTS TABLE देख लें, इसकी भी आपको कहानी थोड़ी सी क्लियर कर दें। ऑस्ट्रेलिया का जो नेट रन रेट है वो प्लस टू पॉइंट फोर है पांडे जी, और इंडिया का, हाँ ऑस्ट्रेलिया का नेट रन रेट है plus two point four seven, India का नेट रन रेट है plus two point three five, only plus zero point one two का वो जो है नेट रन रेट का डिफरेंस है।
Two point four seven two point three five hmm
और ये जब पाँच छह रनों की बात है, ठीक है, वो उतनी बड़ी बात नहीं है अभी।
hmm hmm
और वैसे भी नेट रन रेट इस ग्रुप में प्ले में आने ही नहीं वाला है, वो परसों सुबह आपको चीजें और कंफर्म हो जाएंगी।
hmm
कल शाम को मैच है इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग इंडिया बांग्लादेश, परसों सुबह मैच है ऑस्ट्रेलिया अफगानिस्तान।
hmm Afghanistan.
इस मैच के लिए हमारे पांडे जी बहुत ज्यादा उत्सुक हैं कि ऑस्ट्रेलिया अफगानिस्तान में क्या होगा, देखते हैं क्या होता है।
यार होना तो चाहिए, अफगानिस्तान थोड़ी सी फाइट दिखाए।
बट अगर जो माना जा रहा है इंडिया, इंडिया बांग्लादेश में इंडिया फेवरेट्स है, ऑस्ट्रेलिया अफगानिस्तान में ऑस्ट्रेलिया फेवरेट है।
हम्म हम्म ऑस्ट्रेलिया फेवरेट है।
अगर कोई अपसेट नहीं होता है कल शाम और परसों सुबह, तो भाई आपको सेमीफाइनलिस्ट पूल लेके सबसे पहले मिल जाएंगे, जिसमें आपकी इंडिया और ऑस्ट्रेलिया जाने वाली है।
हम्म हाँ। हम्म
फिर आपका जो मैच होगा इंडिया ऑस्ट्रेलिया का जो चौबीस तारीख को है, चौबीस की शाम को जो मुकाबला है, उससे पहले तेईस और तेईस की शाम का मैच और चौबीस की सुबह का जो मैच है वो मैच होंगे पूल टू के, जिसके बाद पूल टू के सभी मैचेस जो है तब तक खत्म हो जाएंगे।
हम्म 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 हम्म
फिर हमें पता होगा कि भाई पूल टू में नंबर वन पर इंग्लैंड है, नंबर दो पर अफ्रीका है या फिर वेस्ट इंडीज है, जिससे इंडिया को पता होगा भाई इस मैच को जीतेंगे तो हमें वेस्ट इंडीज से खेलना होगा या अफ्रीका से खेलना होगा, अगर ऑस्ट्रेलिया से हार गए तो हमें इंग्लैंड से खेलना होगा।
हम्म हम्म
तो ये एक पाथ थोड़ा आपका आसान होगा। लेकिन बतौर यूनिट आप चाहेंगे कि भाई हमारा जो विनिंग नोट लगा हुआ है, विनिंग मोमेंटम लगा हुआ है, वो विनिंग मोमेंटम जारी रहे, हम ऑस्ट्रेलिया को भी हराएं, फिर SEMIFINAL में जीते, फिर हम आगे जाएं।
हम्म बिल्कुल
नेट रन रेट इस ग्रुप में कोई मायने नहीं रखने वाली। दूसरा जो ग्रुप है मोहित, अगर आप हमें पूल टू का जो है एक बार POINTS TABLE दिखा दें, उसमें जो है वो चीजें शायद थोड़ी सी नेट रन में, नेट रन रेट में जाकर फंसेंगी, because अभी क्या हुआ है, साउथ अफ्रीका ने पहला जीता है, इंग्लैंड ने पहला मैच जीता है अपना।
बिल्कुल जाएंगे। हम्म हम्म
कहीं पर जो अगला मैच है आपका इंग्लैंड वर्सेस साउथ अफ्रीका, वहां पे अगर आज जो भी जो आज जीतता है वो आगे हो जाएगा, हाँ जो जीतेगा वो थ्रू हो जाएगा।
हम्म जो जीतता है वो थ्रू हो जाएगा ऑलमोस्ट।
फिर उसके बाद वेस्ट इंडीज के ऊपर है भाई कि आप जो है अपने अगले मैचेस में कैसा परफॉर्म करते हैं।
हम्म
यूएसए से पहले आपको जीतना होगा, फिर वेस्ट इंडीज का मैच बचा है साउथ अफ्रीका से, वो उन्हें जीतना पांडे जी काफी ज्यादा जरूरी होगा।
हम्म हम्म
लेकिन इस ग्रुप का जो एक अगला पेच पांडे जी कहां फंस सकता है, दूसरे ग्रुप में कहीं पर सपोज कीजिए साउथ अफ्रीका आज इंग्लैंड से हार गया, ठीक है,
हम्म तो वर्चुअल क्वार्टर फाइनल हो गया, साफ सीधी बात है।
नहीं यार, बट पांडे जी ग्रुप टू में तो यही है, फिर जो जीता है वो जा ही रहा है,
नहीं, आज जो जीता वो तो जा ही रहा है, मैं तो कह ही रहा हूँ।
फिर वर्चुअल क्वार्टर फाइनल है।
Virtual quarter final South Africa versus West Indies, क्योंकि वेस्ट इंडीज अगर यूएसए को हराती है तो फिर वो क्वार्टर फाइनल ही होगा क्योंकि दो दो पॉइंट्स दोनों के होंगे।
हाँ। बट कहीं अगर आज इंग्लैंड हार गई फिर, वही मैं सोच रहा था।
और साथ हाँ अगर इंग्लैंड हार गई, अगर इंग्लैंड हार गई तो इसमें पेच फंसेगा बहुत तगड़ा। और इंग्लैंड हार गई फिर आ जाएगा मामला एनआरआर पे, जो हम बात कर रहे थे ना ग्रुप वन में, यार ग्रुप टू का दिखा दो उसमें ज्यादा क्लियर हो जाएगा।
दूसरे का POINTS TABLE आ रहा है, वो भी ढूंढ रहे होंगे, मैं देखता हूँ मोहित रुको।
आ, अगर दूसरे ग्रुप की बात करें तो वहां पर फिलहाल इंग्लैंड जो है, अगर आप देखोगे तो इंग्लैंड बहुत बेटर CRICKET खेली है, इंग्लैंड ने अपना एनआरआर बहुत बेहतर कर लिया है। जो आप मार्जिन जो हम बात कर रहे थे वेस्ट इंडीज वाले मैच में सत्रह ओवर में मैच खत्म करने की वजह से उनका एनआरआर सबसे ऑलमोस्ट थ्रू हो जाएगी, क्योंकि इंग्लैंड का नेट रन रेट बहुत बेहतर है और, और ज़्यादा बेटर ही हो जाएगा, तो इंग्लैंड को तो कोई नहीं रोकने वाला।
हम्म बट अगर आज कहीं साउथ अफ्रीका जीती,
लेकिन हाँ, अगर आज कहीं साउथ अफ्रीका जीतती है, वो दो जीतेंगे, चार पॉइंट पे जाएंगे।
वो दो जीतेंगे, चार पॉइंट हो जाएंगे।
अब उसके बाद देखना होगा कि अभी जो साउथ अफ्रीका और इंग्लैंड का एनआरआर है क्या वो सरपास हो जाएगा या
अच्छा एक बार लग जाए ना POINTS TABLE स्क्रीन में, तब लगाइए जरा, फिर मैं जरा समझाता हूं, बिकॉज बहुत कंफ्यूजिंग हो गया था। अगर कहीं आज आपकी इंग्लैंड की टीम जीती तो वो थ्रू है, लेकिन अगर आज की साउथ अफ्रीका जीत गई तो क्या हो जाएगा जी, साउथ अफ्रीका दो खेले दो जीते, इंग्लैंड दो खेले एक जीते एक हारे।
थ्रू है वो, कोई नहीं रोकेगा, फंस जाएगा। दो जीते, हम्म
लेकिन फिर अगर नीचे से वेस्ट इंडीज यूएसए को भी हरा दे, वेस्ट इंडीज फिर साउथ अफ्रीका को भी हरा दे, तो उस केस में क्या होगा, इंग्लैंड साउथ अफ्रीका और आपकी वेस्ट इंडीज दो खेले तीन खेले दो जीते एक हारे, वो पूरा का पूरा ग्रुप फिर आपका नेट रन रेट के बेसिस पर होगा फाइनल।
हम्म हम्म वेस्ट इंडीज, हाँ एक हारे। जी,
दोबारा समझा देते हैं जी आपको, पहला ग्रुप आपको पूरी तरह बता दिया, वहां पर इंडिया का रास्ता जो है भाई वो इंडिया ऑस्ट्रेलिया का रास्ता पूरा साफ है, बस इंडिया को कल बांग्लादेश को हराना है और आपका जो परसों मैच होगा सुबह उसमें ऑस्ट्रेलिया को अफगानिस्तान को हराना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस ग्रुप में अगर हम आएंगे, अभी क्या है, इंग्लैंड एक खेला एक जीता, साउथ अफ्रीका एक खेला एक जीता, यूएसए वेस्ट इंडीज एक खेले एक एक मैच हारे हैं।
हम्म। हम्म
यहां पर आज का मैच है आपका इंग्लैंड साउथ अफ्रीका। कहीं पर अगर आज इंग्लैंड जीत गया, दो मैच खेले होंगे दोनों जीते होंगे, आखिरी मैच आपका यूएसए से है, फिर इंग्लैंड थ्रू आप मानेंगे ऐसे।
हम्म थ्रू थ्रू है थ्रू,
बट कहीं पर अगर आज साउथ अफ्रीका जीत गया तो POINTS TABLE का चेहरा कैसा होगा।
हम्म
साउथ अफ्रीका अगर जीता, दो खेले दोनों जीते कोई नहीं हारे।
हम्म
इंग्लैंड दो खेले एक जीते एक हारे।
एक हारे,
उसके बाद अगर इंग्लैंड की टीम अपना आखिरी मुकाबला जो है वो यूएसए से जीत जाती है, फिर इंग्लैंड का फाइनल स्कोर कार्ड होगा तीन खेले दो जीते एक हारे चार पॉइंट।
हम्म एक हारे, चार पॉइंट,
उसके बाद वेस्ट इंडीज की टीम के दो मैच बचे होंगे। वेस्ट इंडीज कहीं अगर यूएसए से भी जीत जाती है और वेस्ट इंडीज की टीम साउथ अफ्रीका से भी जीत जाती है तो साउथ अफ्रीका के खाते में एक हार आ जाएगी, वेस्ट इंडीज दो जीत जाएगा, वो क्या बनेगा, वेस्ट इंडीज तीन खेले दो जीते एक हारे चार पॉइंट, इंग्लैंड भी उस टाइम सेम खड़ा होगा, तीन खेले दो जीते एक हारे चार पॉइंट, साउथ अफ्रीका भी सेम खड़ा हो जाएगा अगर वो वेस्ट इंडीज से हार जाएगा, और अगर आज जीत जाएगा इंग्लैंड से, तीन खेले दो जीते एक हारे चार पॉइंट, पूरा ग्रुप पांडे जी पूरा ग्रुप नेट रन रेट पे जाएगा।
हम्म। हम्म। यस। हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म। और यूएसए सब हार जाएगा।
इसमें सबसे बड़ा एडवांटेज पता है मेरे हिसाब से किसके पास है, और जो साउथ अफ्रीका से शायद गलती हो गई, साउथ अफ्रीका यूएसए से मैच को बड़े मार्जिन से जीत सकता था जो नहीं जीता।
हम्म। हम्म।
अब इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज दोनों के पास यूएसए वाला मैच बचा है, दोनों टीमों के पास वो एक हल्का सा लिबरल एडवांटेज होगा कि आप वहां मैचेस को बड़े मार्जिन से निकाल दें,
हम्म। हम्म। मुझे नहीं लगता है कि यूएसए एक ऐसी टीम है जो चाहे इंग्लैंड सामने आ जाए चाहे वेस्ट इंडीज सामने आ जाए।
मतलब वो पीएनजी ओमान नमीबिया जैसे नहीं है।
मैं आपको लिख के देने को तैयार हूँ, जो अगर आपको कह रहे हो कि इंग्लैंड ने ओमान को लपेट दिया, इंग्लैंड ने नामीबिया को बड़े मार्जिन से हरा दिया, यूएसए वो टीम नहीं है जो हमने फाइट देखी है।
हम्म
साउथ अफ्रीका की इतनी कोई माड़ी बॉलिंग लाइनअप नहीं थी बाय द वे. पांच विकेट जाने के बाद भी जो पार्टनरशिप की है बहुत अच्छी बैटिंग की थी गॉस और हरमीत ने। तो मैं, अगर आप सोच रहे हो कि वेस्ट इंडीज यूएसए को बहुत बड़े मार्जिन से हरा देगी, हराने को हरा सकती है, साठ सत्तर रन का मार्जिन, पचास साठ रन का हो सकता है, लेकिन चांसेस मुझे कम नजर आते हैं क्योंकि यूएसए की बैट, यूएसए की टीम में वो दमखम है कि वो मैच को क्लोज ले जा सकती है, फिर चाहे वो इंग्लैंड के सामने ले जाएगी चाहे वो वेस्ट इंडीज के सामने ले जाएगी। मुझे साउथ अफ्रीका का चांस इसलिए बेटर लग रहा है क्योंकि साउथ अफ्रीका का एनआरआर इतना खराब नहीं है, पॉइंट नाइन जीरो है और इंग्लैंड का वन पॉइंट थ्री फोर थ्री है। अब डिपेंड करता है कि आज ये मैच क्या रिजल्ट रहेगा, कितना मार्जिन रहेगा कौन सी टीम के लिए। अगर साउथ अफ्रीका अपना नेट रन रेट बेहतर कर लेते, सपोज 1.2, 1.3 के आसपास या 1.23 के आसपास चला जाता है इनका एनआरआर, कंसिडरिंग कि यूएसए और बाय द अगर मुझे अगर आप कह रहे हो कि यूएसए सब मैच हार जाएगी, ठीक है, हारने को हार सकती है, लेकिन अगर कहीं यूएसए ने एक आध अपसेट कर दिया किसी टीम का तो पूरा पार्टी खराब हो जाएगा, चाहे वो वेस्ट इंडीज का कर दे चाहे वो इंग्लैंड का कर दे।
हम्म
यूएसए के पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि ये तो जाने वाले हैं नहीं, किसी एक टीम का रास्ता जरूर रोक सकते हैं।
हम्म
अभी तक देखो सुपर एट में कोई अपसेट, एक भी अपसेट कर दिया, चाहे वो इंग्लैंड का कर दे चाहे वो वेस्ट इंडीज का कर दे, यूएसए किसी टीम को बाहर कर देगी यहाँ पे।
अगर एक भी अपसेट कर दिया, और जैसे और आकाश जो क्वालिटी ऑफ CRICKET ना यूएसए ने खेला है साउथ अफ्रीका के सामने, उन्होंने दिखाया भाई we are here to fight, because बाकी अगर हम अगर बात करें ना एसोसिएट नेशंस की, सब में एक आधा मैच विनर है।
हम्म। hundred percent. हम्म।
नमीबिया की बात करते हैं, डेविड वीजे हैं बस वहां पर आपके लिए। स्कॉटलैंड की अगर हम बात करें, वहां पर आपके एंड्रयू जो कप्तान है कहीं ना कहीं।
हम्म।
नेदरलैंड्स की बात करें, मैक्स ऑडवर्ड वगैरह एक दो नाम आपको नजर आते हैं। यूएसए की टीम में भाई मल्टीपल मैच विनर्स हैं।
हम्म।
पाकिस्तान के सामने नीतीश यादव आपके लिए कुछ कार्य अच्छा, नीतीश कुमार, नीतीश यादव पॉलिटिक्स वाले हैं ना, अच्छा Nitish Kumar ठीक है यार, नीतीश कुमार जी जो है यूएसए के बैटिंग में तब एक इनके जो ओपनर है उनका क्या नाम है,
नीतीश कुमार। नहीं नहीं, वो भी कुमारी है, वही तो है द main king maker. हाँ।
अपना मोनांक पटेल मोनांक पटेल खेल नहीं रहा ना अभी।
मोनांक पटेल, मोनांक पटेल की हाफ सेंचुरी चलो पहले लगाई थी, उन्होंने जितवाया।
हाँ अभी खेल नहीं रहा।
कभी सौरभ आपको सुपर ओवर में अच्छी बॉलिंग कर देते हैं, और जिनके हार्ड हिटर है, क्या नाम है, जोन्स,
हम्म। एंड्रेस गॉस गॉस ने भी बड़ा अच्छा बैटिंग करा है।
गॉज नहीं, एक और तो है एरन जोन्स, बट एरन जोन्स ने एक मैच में अच्छा कर दिया।
एरन जोन्स एरन जोन्स ने उस मैच के बाद लेकिन कुछ खास किया नहीं वैसे। हम्म।
पिछले मैच में हरमीत सिंह अच्छा करके चले गए, नीचे से माहौल बना दिया आकर।
हम्म।
कोरी एंडरसन की आप वहां पर बात कर ले, वो उनके पास है। मतलब यूएसए की टीम इसलिए अच्छी लग रही है because they have multiple match winners.
बहुत सारे हैं। और देखो बैटिंग की तो जहां तक बात है, अभी स्टीवन टेलर की जो ओपन कर रहे हैं, एंड्रेस गॉस ने ओपन किया था, मोनांक पटेल खेले नहीं थे, और मोनांक पटेल बड़े अच्छे बैटर अगर खेलेंगे तो और डेप्थ ही आएगा, मतलब बेहतर ही होगी इनकी बैटिंग।
हम्म
बॉलिंग में भी चलो वो पिट गए थे अफ्रीका के सामने, लेकिन एक समय लग रहा था 220 खा जाएंगे, वहां से रोक के एक सौ वन नाइन्टी के आसपास रोक लिया, 193 के आसपास रोक लिया था, 193, 194। लेकिन जो शुरुआत हुई थी लग रहा था कि साउथ अफ्रीका 220 225 के नीचे नहीं रुकेगी। तो बॉलिंग में भी है एक्सपीरियंस। अगर आप केंजीगे की बात करो जो लेफ्ट आर्म स्पिनर है उनका, हरमीत की बात करो स्पिनर, पेसर में आ जाओ सौरभ नेत्रवलकर, कहने की बात नहीं, फाइंड ऑफ द टूर्नामेंट है भाई यूएसए के लिए।
जी
फिर आप देख लो अली खान हो गए, अली खान को भी बहुत खेलने का, एक मैच खेलने का एक्सपीरियंस है। तो यूएसए कोई ऐसी टीम नहीं है जो आप सोच रहे हो कि West Indies, England, yes they, मतलब इनके पास बहुत खतरनाक बैटिंग लाइनअप है, ये मारने पे आ जाए तो 200-250 भी मार दे कि कोई हैरानी नहीं होगी इसमें। बट मुझे जहां तक लगता है कि यूएसए एक कंपैक्ट टीम है, एक वो टीम नहीं है कि बिल्कुल ही जो अगर आप इनके ऊपर अटैक हो रहा है तो इनके पास प्लान नहीं होगा।
हम्म
जो हमने देखा है साउथ अफ्रीका वाले मैच में, जिससे थोड़ा बहुत आइडिया लगाया जा सकता है कि अगर ये मार भी खा रहे हो या फिर थोड़ी थोड़ा इनके ऊपर अटैक भी हो रहा है तो इनके पास प्लान्स मौजूद होते हैं। वो तो मोनांक खे, पटेल खेल नहीं रहा था, इनका जो रेगुलर कप्तान है Aaron Jones stand in captain कप्तानी कर रहा था, वो अगर कप्तानी कर रहे होते, क्योंकि इससे बेहतर कप्तानी करते हैं, इतना मुझे पता है, जितना हमने मोनांक पटेल को कप्तानी करते हुए देखा, एरन जोन्स से बेहतर कप्तान है मोनांक पटेल अगर वो खेलते हैं।
हम्म काफी बेहतर।
हाँ, स्ट्रेटेजिकली बड़े स्मार्ट है।
अब जैसे यार इंडिया वाला इंडिया वाला मैच था, वो पांच रनों की पेनल्टी पेनल्टी आ गई, वो कुछ है।
हाँ, वहां पे लग गई थी
बट जी आज का मुकाबला, आज का पूरा दिन ग्रुप टू के बारे में भी हमने बात कर ली है, POINTS TABLE जो है यहाँ पर उसके बारे में सारी डिस्कशन कर ली है। इंडिया का रास्ता बहुत ज़्यादा साफ, India Australia through tick mark लगा दीजिए, उनकी पर्ची काट के आप उनको भेज दीजिए।
साफ। हम्म।
जहां पर गेम फंसेगा, जहां पर मामला फंसेगा, वो आपका ग्रुप टू ही ऑब्वियसली एट एवरी कॉस्ट होने वाला है।
हम्म।
LIVE chat section.